अंदाल के राजा के महल से कोई उसका कीमती पत्थर चुरा लेता है। राजा अंदाल के सैनिक चार संदिग्धों को पकड़कर महल में लाते हैं। चारों कहते हैं, हम निर्दोष हैं। राजा अंधा चोर को पकड़ने के लिए एक युक्ति सोचता है। वो उन चारों के हाथ में एक एक लकड़ी देता है और कहता है, ये जादुई लकड़ी है जो चोर के घर में जाते ही उसके घर में दो इंच बढ़ जाएगी और जो चोर होगा उसकी लकड़ी बाकियों से बड़ी होगी। चारों लकड़ी अपने पास ले लेते हैं और अपने अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन चारों अपनी अपनी लकड़ी के साथ राजा के पास वापस आते हैं।
उन चारों को और लकड़ी को देखकर राजा समझ जाता है कि चोर कौन है। क्या आप बता सकते हैं चोर कौन है?
आपके पास पाँच सेकंड हैं, कमेंट करके बताइए। आंसर डी, चोर को लगता है कि घर जाकर उसकी लकड़ी दो इंच बढ़ जाएगी, इसलिए वो लकड़ी को दो इंच काट देता है और उसके हाथ में जो लकड़ी है वह दूसरों से छोटी है। डेमन अपने तीन दोस्तों के साथ पार्टी करता है और बहुत ज़्यादा पी लेता है। तीन लड़कियों में से एक लड़की उसे टैक्सी से घर छोड़ती है। जब सुबह वो सोकर उठता है तो उसे पता चलता है कि उसका पर्स और घड़ी गायब है। तुरंत उस बार में वापस जाता है जहां उसने कल रात पार्टी की थी और उन्हें कल रात के फुटेज दिखाने को कहता है। इन तीन लड़कियों को देखने के बाद आप बता सकते हैं कि चोर कौन है? आपके पास पाँच सेकंड हैं, कमेंट करके बताइए। आंसर बी, डेमन के शर्ट पर जो लिपस्टिक के निशान थे वो बी से मिलते हैं। मेहुल अपने कुत्ते के साथ टहल रहा था, तभी कुत्ता किसी चीज से डर कर भाग जाता है। मेहुल उसे पकड़ नहीं पाता, परंतु उसे एक पेट शॉप में जाते हुए देखता है। शॉप के अंदर जाकर मेहुल पांच कुत्ते उसके कुत्ते समान देखता है। क्या बता सकते हैं इसमें मेहुल का कुत्ता कौन सा है? आपके पास पाँच सेकंड हैं, कमेंट करके बताइए। आंसर डी, अगर आप उसके गले के पट्टे देखेंगे तो आप पाएंगे कि डी के गले में उसी रंग का पट्टा है जो मेहुल के कुत्ते के गले में था।
चार दोस्त लायन, बिल, जेम्स और माइक एक बार में पार्टी कर रहे थे। वेटर कुछ स्नैक लाने किचन में जाता है। जब वेटर वापस आता है तो वह लायम को मृत पाता है। वेटर तुरंत जासूस मेहुल को बुलाता है। मेहुल इन तीनों से पूछता है कि कत्ल किसने किया है, तो तीनों एक दूसरे को हत्यारा बताते हैं। उसके बाद में मेहुल इन तीनों से अलग अलग पूछताछ करता है कि वो हत्या के समय क्या कर रहे थे। बिल लायम मेरा बहुत अच्छा दोस्त था, मैं कभी उसकी हत्या नहीं कर सकता। जेम्स मैं पीते हुए खिड़की से बाहर देख रहा था, मुझे कुछ पता नहीं। माइक, मैं अपनी पत्नी से फोन पर बात कर रहा था। तीनों के बयान सुनने के बाद क्या आप बता सकते हैं हत्यारा कौन है? आपके पास पाँच सेकंड है, कमेंट करके बताइए। आंसर बी, जब मेहुल ने जेम्स से पूछा था कि हत्या किसने की है, तो उसने बिल के तरफ इशारा किया था, मगर बाद में उसने कहा उसे कुछ पता नहीं है। आज सुबह मिस्टर ऋतिक के शरीर में चाकू धंसा पाया जाता है। जासूस मेहुल घटनास्थल पर पहुंचकर हत्या की जांच करता है। मेहुल घटनास्थल की अच्छी तरह जांच करता है, पर उसे कोई क्लू नहीं मिलता। तो वह बगीचे में पहुंचकर माली से बात करता है। मेहुल, आपके मालिक की हत्या हो गई है, क्या आप कुछ जानते हैं? क्या सर की मौत हो गई? किसने उन्हें चाकू से मारा? मैं तो अभी काम के लिए आया हूँ, मुझे कुछ पता नहीं है। मेहुल उसके बाद रसोइये से बात करता है। कुक, क्या सर की मौत हो गई? मुझे कुछ पता नहीं, मैं तो खाना बना रहा था। दोनों में से कोई एक हत्यारा है, क्या आप बता सकते हैं? आपके पास पाँच सेकंड हैं, कमेंट करके बताइए। आंसर बी, माली मेहुल से कहता है, सर को किसने चाकू मारा है? उसे कैसे मालूम कि सर की हत्या चाकू से हुई, जबकि वह तो तभी आया था।